ग्राम पंचायत इर्री में कार्यरत ग्राम पंचायत कर्मचारी रमेश ठरकले ने 31 मई को ग्राम पंचायत के सरपंच, उप सरपंच, ग्राम सेवक तथा पूर्व सरपंच द्वारा आर्थिक एवं मानसिक प्रताड़ना से तंग आकर ग्राम पंचायत परिसर में जहर खा लिया, जिसकी सरकारी वैद्यकीय महाविद्यालय में उपचार के दौरान 2 जून को आखिरकार मौत हो गई।
घटना के दिन से ही महाराष्ट्र राज्य ग्राम पंचायत कर्मचारी महासंघ के राज्य कार्य अध्यक्ष मिलिंद गणवीर, जिला कार्य अध्यक्ष महेंद्र कटरे, तालुका सचिव विनोद शहारे, सुनील लिल्हारे और महासंघ के अन्य सदस्य कर्मचारी को न्याय दिलाने, बकाया वेतन भत्ते का भुगतान करने, ग्राम सेवक को निलंबित करने और आत्महत्या के लिए मजबूर करने वालों को तत्काल गिरफ्तार किए जाने की मांग को लेकर सक्रिय हो गए थे तथा पुलिस अधीक्षक, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, बीडीओ आदि संबंधित अधिकारियों को ज्ञापन सौंपकर मांगे मान्य न होने पर जिले में ग्राम पंचायतों के काम बंद करने की चेतावनी दी। दुर्भाग्य से 2 जून को इस कर्मचारी की मौत हो गई और पुलिस विभाग ने सरपंच सहित चार लोगों के खिलाफ आईपीसी की धारा 306, 504 और 506 और चौंतीस के तहत मामला दर्ज कर एक आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है। बाकी फरार आरोपियों को गिरफ्तार करने और मृतक के वारिस को तत्काल नौकरी देने, विगत 2017 से कर्मचारी के वेतन भत्ता, भविष्य निधि और 27 माह के संपूर्ण वेतन भुगतान करने और नियम के मुताबिक आरोपित सरपंच व उप सरपंच को पद से हटाने तथा मृतक के परिजनों को मुआवजा देने की मांग की गई। मिलिंद गणवीर ने आरोप लगाया है कि ग्राम पंचायत एवं पंचायत समिति और जिला परिषद के अधिकारी जो कर्मचारियों की सेवा शर्तों के क्रियान्वयन के लिए जिम्मेदार है, वे भी इसके लिए समान रूप से जिम्मेदार है एवं आरोपी सरपंच को बर्खास्त करने की मांग वाले ज्ञापन के अंतिम संस्कार के पूर्व ईरी में ग्रामवासियों की सभा में उपस्थित बीडीओ और पुलिस अधिकारी को सौंपा गया। इस अवसर पर प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष मिलिंद गणवीर, जिला अध्यक्ष चतुर्गन लांजेवार, जिला कार्य अध्यक्ष महेंद्र कटरे, बुधराम बोपचे, विनोद में शहारे, आनंद बागड़े, देवेंद्र मेश्राम, सुनील लिल्हारे सहित जिले के सभी ग्राम पंचायत कर्मचारी मौजूद थे। INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।